फ्लेमिंग का दायां हाथ का नियम क्या है, क्या इसका प्रैक्टिकली नॉलेज है, आइए तो चित्र के द्वारा और इसका साथ ही साथ प्रैक्टिकली नॉलेज आज हम जानेंगे। तो देर किस बात की है, जानते हैं क्या होता है वास्तव में फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम।
यहाँ पर देखिएगा आप, ठीक है, ये है आपका दायां हाथ, ठीक है, जो ये दायां हाथ है और ये बायां हाथ है, यानी कि सीधे हाथ का नियम है ये, ठीक है, और बाएं को कहते हैं उल्टा हाथ, ठीक है भैया। अब यहाँ पर इस चित्र में गौर से देखिए आप, और ये अंगूठा जो है, देखिए तीनों चीज़ों को समझिएगा। अंगूठा जो है चालक की गति की दिशा को बताता है। क्या बताएगा? चालक की गति की दिशा को बताता है। और ये जो उंगली है हमारी, जैसे ये अंगूठा है, ठीक है, ये अंगूठा जो है ये आपका अंगूठा कहलाएगा, ये तर्जनी कहलाएगी, ये मध्यमा, ठीक है, क्या कहलाएगी आपकी मध्यमा, ठीक है। चलिए, तो ये जो अंगूठा है वो चालक की गति की दिशा बताता है, और तर्जनी जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है। तो ये दो कंडीशन होनी चाहिए, पहली चालक की गति की दिशा बतानी चाहिए कोई अंगूठा, थोड़ा समझिए आप, अपने आप याद रहेगा, और जो तर्जनी है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगा। तो अपने आप जो बची हुई मध्यमा है, ठीक है, ये तीन उंगली की बात चल रही है, ठीक है, ये एक अंगूठा है और ये तर्जनी है, और बची कौन है, मध्यमा। तो ये मध्यमा जो है वो चालक में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को बताएगी, की दिशा को प्रदर्शित करेगी। कब करेगी? जब अंगूठा चालक की गति की दिशा को बताएगा, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की ओर प्रदर्शित करेगी, मतलब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगी, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो मध्यमा बची है वो चालक में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगी। बस यही क्या है आपका वास्तव में दक्षिण हस्त का नियम है। अब इसको तुरंत तरीके से बता दें, यदि हम, अब ये दायां हाथ है, यदि हम दाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा और अंगूठे तीनों को परस्पर लंबवत दिशा में फैलाए, एक दूसरे के क्या करना है, लंबवत दिशा में फैलाना है। किन किन को? अंगूठे को, ठीक है, अंगूठे को, तर्जनी को और मध्यमा। यदि हम दाएं हाथ की तर्जनी देख लीजिए, दाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा और अंगूठे को परस्पर लंबवत दिशा में फैलाए, ठीक है, और फैलाए, और यदि अंगूठा चालक की गति की दिशा को प्रदर्शित करे एवं तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करती है, तो मध्यमा चालक में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगी। यही क्या है हमारा fleming के दाएं हाथ का नियम है।
तो देखिए यहाँ पर लिख दिया है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, यदि दाएं हाथ की तर्जनी मध्यमा और अंगूठे को परस्पर लंबवत दिशा में फैलाए और यदि हमारी जो तर्जनी है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताएगी। तीन शब्द याद रखना है, तर्जनी क्या बताती है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, अंगूठा चालक की दिशा, तो ये दोनों यदि बताएगी तो मध्यमा बता देगी प्रेरित विद्युत धारा की दिशा। बस यही आपका फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम, पढ़ लीजिएगा, एक या दो बार याद करोगे अच्छे से कंप्लीट आपका हो जाएगा। इसके बाद में यहाँ से देखिए ये चित्र आप बना।